है another testing video of MXQ Pro 4K 5G। ये पर्टिकुलर बॉक्स आपको मिल जाएगा four G B RAM, thirty two G B ROM के साथ, एंड्रॉयड 12 के साथ ये मिल जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे android tv box printed है, मल्टीमीडिया गेटवे प्रिंटेड है और इंटरनेट टीवी प्रिंटेड है। इंटरनेट टीवी इसीलिए प्रिंटेड है बिकॉज इसमें इंटरनेट आईपीटीवी भी यूज़ किया जा सकता है। यहाँ पे आपको आ जाता है MXQ Pro 4K 5G 4GB 32GB के साथ, जिसमें पीछे भी मैक एड्रेस ऐसे कुछ लिखा आता है, four G B thirty two G B Android 12। यहाँ पे हमारा BIS सर्टिफिकेट है, जो हम इसी को बॉक्स को इंपोर्ट करते हैं। कई लोग पूछते हैं आप इतना सस्ता कैसे देते हैं। रीज़न यही होता है कि हम अपना माल इंपोर्ट करते हैं और सीधा सेल करते हैं अपने कंज्यूमर्स को। So online payment including delivery, अगर ये बॉक्स आप लेने में इंटरेस्टेड हैं तो ऑनलाइन पेमेंट इंक्लूडिंग डिलीवरी आपको पड़ेगा पंद्रह सौ पचास रुपये का। अगर पेमेंट आप पूरी कंप्लीट पहले करते हैं तो पंद्रह सौ पचास रुपये में ही आपके घर पे आ जाता है। Cash on delivery में ये प्रोडक्ट आपको मिलेगा सोलह सौ पचास का, जिसमें दो सौ रुपये आपको एडवांस पे करना होगा और रेस्ट ऑफ द अमाउंट चौदह सौ पचास रुपये आपको डिलीवरी के टाइम पे कुरियर वाले को देना होगा। सो टोटल सोलह सौ पचास, दो सौ रुपये पहले, चौदह सौ पचास डिलीवरी के टाइम पे कुरियर वाले को देना होगा Cash on delivery में। अगर ये बॉक्स लेने में इंटरेस्टेड हैं तो आप नंबर डायल कर सकते हैं nine seven one six eight seven five nine seven one पे, या फिर whatsapp कीजिए, मैसेज कीजिए और ले जाइए MXQ Pro box को nine seven one six eight seven five nine seven one, इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। सो गाइज़, अब हम इसे ऑन करने वाले हैं और दिखाने वाले हैं किस तरीके से आप इसको चलाने वाले हैं। सो, सबसे पहले हम इसे पावर बटन इसी के HDMI केबल से कनेक्टेड है और ये पावर अडॉप्टर है, ये हम कनेक्ट करने जा रहे हैं ऐसे कुछ। सो, जैसे ही पावर कनेक्ट करते हैं हम, ये इसका रिमोट आ जाता है, आप देख सकते हैं। सो, इसमें कुछ नंबर्स आ जाते हैं। यहाँ पे मैनुअल माउस का ऑप्शन आ जाता है, जिसमें माउस का बटन दबा के कर्सर को लेफ्ट राइट वाला बटन दबा के किसी भी आइकन पे ओके क्लिक करेंगे तो वो स्टार्ट हो जाएगा, ओपन हो जाएगी वो चीज़। एम बॉक्स लिखा हुआ आ रहा है, मेक योर लाइफ कलरफुल, ऐसे कुछ। सो, इस तरीके से ये बॉक्स आपको मिलने वाला है। अगर आप ये बॉक्स लेना चाहते हैं, टीवी को बना देता है स्मार्ट, वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। कोई भी एप्लीकेशन आप Playstore से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सो, इसमें कई लोग तो IPTV के थ्रू live tv channels भी देखते हैं, Movies, Web Series भी देखते हैं, सब कुछ यहाँ पे देखते हैं इस बॉक्स के साथ। मेन बात है आपके पास बॉक्स होना चाहिए। अगर आपके पास बॉक्स है तो आप सब कुछ देख सकते हैं। अगर बॉक्स आपके पास नहीं है तो आपका टीवी भी स्मार्ट नहीं बनेगा।
और अगर आप ऑलरेडी TV Smart है आपके पास तो उसमें भी आप इंजॉय कर सकते हैं ऐसे ही कुछ। यहाँ पे देख सकते हैं इनबिल्ट एप्लीकेशन आपको नीचे मिल जाती हैं। यहाँ पे आप वाईफाई से कनेक्ट करने के लिए आप सेटिंग्स में जाएंगे, सेम रिमोट का यूज़ कर रहे हैं। सेटिंग्स में जाके नेटवर्क में जाके आप वाईफाई के साथ इसे कनेक्ट कर सकते हैं ऐसे कुछ। पासवर्ड डालिए, नेक्स्ट करिए और आपका कनेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हम बताने वाले हैं स्टोरेज में जाके four G B thirty two G B के साथ ही आ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। बैक करके आपको दिखा देते हैं अबाउट सेक्शन, एंड्रॉयड वर्जन 12 के साथ ही आ जाता है। सो, बहुत ही अच्छा बॉक्स है, लाइक एंड्रॉयड 12 के साथ आपको four G B thirty two G B मिल रहा है। यहाँ पे हम आपको ऐप्स के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। इसमें कंप्लीट ऐप्स आती हैं ये सारी, और नीचे चलते हैं तो यही सारी एप्लीकेशन आ जाती हैं इसमें इनबिल्ट जो आ जाती है, जिसमें हम थोड़ा डिटेल में बता देते हैं। एयर प्ले, आपका अगर फ़ोन है लाइक आईफोन तो आप इसे एयर प्ले के थ्रू स्क्रीन मिररिंग कर सकते हैं। ऐप इंस्टॉलर आ जाता है, कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने में ये हेल्प कर सकता है। क्रोम आ जाता है, Google Chrome से आप कोई भी, इसके साथ आप कीबोर्ड माउस लगा के एंड्रॉयड पीसी भी बना सकते हैं। अगर डब्बा टीवी है तो ये वाली केबल आप यूज़ करके इसको एंड्रॉयड लाइक किसी भी डब्बा टीवी को भी एंड्रॉयड बना सकते हैं इस पर्टिकुलर केबल के साथ, इस बॉक्स के साथ। ये केबल डेढ़ सौ रुपये की आएगी, stereo to three R C cable बोलते हैं इसे। यहाँ पे अगर आपको किसी मॉनिटर को बनाना है स्मार्ट तो ये वाला कन्वर्टर आपको यूज़ करना चाहिए, ढाई सौ रुपये का आता है, H D M I to V G A converter. यहाँ पे आ जाता है H D M I to A V converter, ये भी ढाई सौ रुपये का आपको मिल जाएगा। यहाँ पे आ जाता है एक कीबोर्ड, ये कीबोर्ड अब ब्लूटूथ के साथ आ जाता है, और ये कीबोर्ड मिनी कीबोर्ड है जिसमें कीबोर्ड माउस इनबिल्ट आ जाता है। ये कीबोर्ड पाँच सौ रुपये का है। सो, ये सारी चीज़ें आप इसके साथ एक्सेसरीज़ के रूप में यूज़ कर सकते हैं। Google Chrome का हम ये बता रहे थे, आप Google Chrome से कोई भी वेबसाइट ओपन कर सकते हैं। डिज्नी प्लस आ जाता है, डाउनलोड आ जाता है, फाइल मैनेजर आ जाता है, आप फाइल्स को ब्राउज़ कर सकते हैं। अगर इसके साथ कीबोर्ड माउस लगाना चाहते हैं तो ऐसे कुछ हब हम यूज़ करते हैं बेसिकली सॉफ्टवेयर्स वगैरह डालने के लिए, तो ऐसा कुछ हब आप भी यूज़ कर सकते हैं इसके साथ, और मल्टीपल डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे हमने डेल का यूज़ किया हुआ है रिसीवर, जो कि कीबोर्ड माउस हम यूज़ करते हैं। यहाँ पे पेन ड्राइव यूज़ की हुई है, पेन ड्राइव के थ्रू आप कोई भी ऑफलाइन मीडिया भी प्ले कर सकते हैं H D, full H D, four K quality में भी। यहाँ पे हम आ जाते हैं, लाइक फाइल मैनेजर आ जाता है, फायरफॉक्स आ जाता है जिससे ब्राउजिंग कर सकते हैं, गेट ऐप्स गूगल Playstore की तरह ही गेट ऐप्स में भी आप एप्लीकेशंस वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। हैप्पी कास्ट, आप किसी भी मोबाइल की स्क्रीन को कास्ट कर सकते हैं using this happy cast option. Happy cast कितना काम करता है ये तो हमें नहीं पता है, ना कभी हमने टेस्ट किया है, बट बोलते हैं हैप्पी कास्ट से भी कास्टिंग हो जाती है। मीडिया सेंटर, कोई भी मीडिया फाइल्स को आप ब्राउज़ करके चला सकते हैं, लाइक कोई भी वीडियोस को, ऑडियोस को एंड कोई भी पिक्चर्स को आप देख सकते हैं मीडिया सेंटर के थ्रू। म्यूज़िक आ जाता है, कोई भी म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं यूजिक म्यूज़िक एप्लीकेशन। नेटफ्लिक्स आ जाता है, अपनी नेटफ्लिक्स की सब्सक्रिप्शन यहाँ पे आप चला सकते हैं। ये जी यू आई इंटरफेस होता है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस। सो इसमें अगर आप माउस वगैरह यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छे से यूज़ कर पाएंगे नेटफ्लिक्स को। यहाँ पे आ जाता है Google Playstore. Google Playstore से कोई भी third party like first party applications download कर सकते हैं। थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस आप पेन ड्राइव वगैरह के थ्रू इंस्टॉल इसमें कर सकते हैं। कई लोग तो इसमें jio tv वगैरह डाल के live tv channels भी देखते हैं, तो आप भी ऐसा कुछ कर सकते हैं अगर आप लाइव टीवी चैनल देखने के शौकीन हैं तो। प्राइम वीडियोस आ जाता है, जिससे आप सारी की सारी प्राइम वीडियो की सब्सक्रिप्शंस में वीडियोस वगैरह एंजॉय कर सकते हैं। सेटिंग्स आ जाता है, कोई भी सेटिंग्स की एप्लीकेशन कोई भी रिमूव करनी हो, नई एप्लीकेशन डालनी हो तो, तो फाइल मैनेजर से डल जाएगी, पेन ड्राइव से, बट सेटिंग्स में जाके, ऐप्स में जाके कोई भी एप्लीकेशंस को हम रिमूव वगैरह कर सकते हैं। अपडेट आ जाता है, इसमें एंड्रॉयड का अपडेट्स जब MXQ Pro कंपनी से मिलेगा तो यहाँ पे अपडेट्स में शो कर देगा और यहाँ से आप अपडेट वगैरह कर सकते हैं। यूट्यूब में H D full H D quality में आप सारे के सारे कंटेंट्स देख सकते हैं यूट्यूब के। सो गाइज, आप अपना यूट्यूब का चैनल भी कनेक्ट कर सकते हैं, अपना यूट्यूब का लाइक लॉगिन करके यूज़ कर सकते हैं। कोई भी जो भी आप मोबाइल में देख रहे हैं वही कंटेंट्स आप इसमें भी देख सकते हैं। सो, ये एक बहुत अच्छा और बहुत ही सस्ते में आपको ये बॉक्स मिल जाएगा। अगर इस बॉक्स को लेने में इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आप हमें whatsapp पे। अब आ, फिर से हम एक बार प्राइसिंग रिवाइज करवा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं वाईफाई से भी कनेक्टेड है। अगर लैन केबल का आपको कनेक्शन करना है तो वो भी यहाँ पे अवेलेबल होता है, आप लैन से भी कनेक्ट कर सकते हैं। सो, यहाँ पे अगर लैन से आपको कहीं पे भी डाउट है तो एक बार कनेक्ट करके दिखा देते हैं हम। यहाँ पे हमने ये लैन से कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पे चेंज हो जाएगा लैन में, देख सकते हैं लैन में चेंज हो चुका है और इसको निकालते ही ऑटोमेटिकली वाईफाई में स्विच हो जाएगा। सो, इसको डिस्कनेक्ट कर दिया और यहाँ पे वाईफाई में स्विच हो जाएगा। ऐसे कुछ आप देख सकते हैं, लाइक वाईफाई से भी और लैन से भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे हम ऑफ कर देते हैं ऐसे कुछ।
रेड कलर की लाइट आ चुकी है, देख सकते हैं। और इस बॉक्स के पीछे अगर हम देखें तो यहाँ पे इसका मैक एड्रेस आ जाता है four G B thirty two G B Android twelve. और यहाँ पे आप देख सकते हैं बी आई एस सर्टिफिकेट आ जाता है हमारा। सो, इस तरीके से आप इस बॉक्स को यूज़ कर सकते हैं। अगर ऑनलाइन पेमेंट करके होम डिलीवरी करवाना चाहते हैं तो केवल और केवल ये आपको मिल जाएगा 1550 का। Like four G B thirty two G B Android twelve के साथ अगर लेना चाहते हैं तो केवल पंद्रह सौ पचास रुपये में आपके घर पे डिलीवरी हो जाएगा। अगर आपको चाहिए Cash on delivery तो ये आपको मिलेगा केवल और केवल 1650 का, जिसमें दो सौ रुपये आपको एडवांस पे करने होंगे और रेस्ट बाकी सारा अमाउंट 1450 आपको डिलीवरी के टाइम पे कुरियर वाले को देना होगा। सो गाइज इंटरेस्टेड हैं अगर MXQ Pro बाई करने में तो डेफिनेटली nine seven one six eight seven five nine seven one पे मैसेज कीजिए, डेमो लीजिए इस बॉक्स का, आ, कैसे हम टेस्टिंग एंड पैकिंग करते हैं वो आप देख सकते हैं और आप इसे ऑर्डर कर सकते हैं। Nine seven one six eight seven five nine seven one इस नंबर पे मैसेज कीजिए या कॉल कीजिए, ऑर्डर बुक कीजिए और अपना बॉक्स मंगवाइए और अपने टीवी को बना लीजिए स्मार्ट। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए guys, like share subscribe, please take care, thank you so much, bye bye.